Biological causes of selective mutism disorder. So now we will discuss कि कौन से पॉसिबल कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से सेलेक्टिव म्यूटिज्म डिसऑर्डर जो है किसी भी बच्चे के अंदर अकर कर सकता है। तो जब हम बायोलॉजिकल कॉजेज़ की बात करते हैं तो सबसे पहले हम जेनेटिक कॉज की बात करते हैं। तो जेनेटिक कॉज का बेसिकली मतलब क्या है कि ऐसे बच्चे जिनकी फैमिली के अंदर सोशल एंजाइटी जो है वो मौजूद हो या जो सोशल फोबिया है उसके केसेस मौजूद हों, तो बहुत हद तक आ, ये पॉसिबल है कि उन बच्चों के अंदर जो है आ, वो सेलेक्टिव म्यूटिज्म डिसऑर्डर एग्जिबिट कर जाए। इसके साथ साथ ये भी कहा जाता है कि अगर फैमिली के अंदर शाइनेस की हिस्ट्री है, क्योंकि इन बच्चों के अंदर ये भी देखा गया है कि इनमें शाइनेस ज़्यादा होती है, तो अगर किसी फैमिली के अंदर शाइनेस की हिस्ट्री मौजूद है तो बहुत हद तक मुमकिन है कि जो ये प्रॉब्लम है वो बच्चे के अंदर एग्जिबिट होना शुरू हो जाए। और इसके अलावा जिन फैमिलीज़ के अंदर सोशल फोबिया एग्जिस्ट कर रहा होता है, ये देखा गया है कि उनकी फॉर एग्ज़ाम्पल अगर मदर हैं उनके अंदर सोशल फोबिया का एलिमेंट है, तो ये देखा गया है कि बचपन में सेलेक्टिव म्यूटिज्म का प्रॉब्लम उनके अंदर भी रहा हुआ है। तो ये जो जेनेटिक मैकेनिज़्म है ये रिवील करता है कि ये जो प्रॉब्लम है ये जेनेटिकली भी ट्रांसफ़र करती है, लेकिन डेफिनेटली ये रिलेट कर रही है एंजाइटी डिसऑर्डर के ग्रुप के साथ। Then we will talk about the brain structure. जब हम ब्रेन स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो इसमें ये कहा जाता है कि जो अमेगडला का ब्रेन पार्ट है वहाँ पर जो एक्साइटेबिलिटी का थ्रेशोल्ड है वो लो होता है। तो चूँकि अमेगडला जो है वो इन्वॉल्व होता है आ, ये चीज़ को सेंस करने के लिए कि आइदर सिचुएशन जो है वो डेंजरस है या नहीं है। तो जो इनका अमेगडला का एरिया है, जैसे ही ये किसी सोशल सिचुएशन में जाते हैं तो वो फ़ौरन से इनको एक इंटीमेशन देता है कि जो सिचुएशन है वो डेंजरस है। अब जैसे ही इनको डेंजर का साइन मिलता है तो ये क्या करते हैं, दे स्टॉप टॉकिंग, ठीक है। तो ये बोलना नहीं, बोलते नहीं हैं, ये उस सिचुएशन को अवॉइड करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह जो अमेगडला है उसका रोल भी सेलेक्टिव म्यूटिज्म के अंदर आ, देखने में आया है। Thank you.